देखा जाए तो जैसे जैसे चुनाव आगे बढ़ रहा है, जो सियासी तपिश है वो भी बढ़ती जा रही है। एक तरफ bjp 400 पार का नारा दे रही है तो विपक्षी गठबंधन bjp को 200 के अंदर समेटने की बात कर रहा है। हालांकि पांचवें चरण की बात करें तो पांचवें चरण में सेंट्रल यूपी की जो अधिकतर सीटें हैं वो आएंगी और इसी मुद्दे पर आज हम बात करेंगे सियासी चौक में। इस वक्त मैं लखनऊ में हूं, हजरतगंज इलाका है और तमाम लोग इस वक्त मेरे साथ जुड़े हुए हैं। सीधे उनसे बात करते हैं कि आखिर पांचवें चरण को लेकर उनका क्या सोचना है और अब तक जो चार चरण संपन्न हुए हैं उसमें क्या लग रहा है कि बाजी कौन मारता दिख रहा है। चार चरण संपन्न हो चुका है, पांचवें चरण की जो लड़ाई है दिलचस्प नजर आ रही है। क्या लग रहा है, 400 पार bjp जाएगी या 200 के अंदर सिमटेगी?
जी, आपके चैनल के माध्यम से कहना बिल्कुल bjp 405 सीटें आ रही हैं। आज जो 14 लोकसभा में आज जो मतदान होने वाले हैं 20 मई को, वो चौदह चौदह सीट भारतीय जनता पार्टी इंडी गठबंधन धाराशायी हो चुका है, हताश है, निराश है, उलूल जुलूल बयाने दे रहा है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास पे इस बार जो पांचवें चरण की जो चुनाव है, चौदह लोकसभा सीटों पूरी एनडीए की और भारतीय जनता पार्टी की प्रचंड जीत होने जा रही है।
आपको क्या लगता है कि चार चरणों में कौन सा मुद्दा सबसे प्रभावी रहा और पांचवें चरण में कौन सा मुद्दा एक फैक्टर के तौर पर काम कर रहा है?
देखिए, मुद्दा तो भारतीय जनता पार्टी का शुरू से ही विका, विकास का रहा है, चाहे चौदह हो, सत्रह हो, उन्नीस हो, बाईस हो, तेईस हो। तो इस बार भी जनता जनता को विश्वास विश्वास दिलाना कि हाँ मोदी जी मोदी जी आएंगे तो एक काम होगा। तो जो जनता का जो विश्वास है वो भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी ने जीता है, उसी विश्वास पर फिर इस बार प्रचंड बहुमत की जीत होने जा रही है और नरेंद्र मोदी जी तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ लेने जा रहे हैं।
क्या क्या कहेंगे, जो विपक्षी गठबंधन है वो दम भर रहा है कि हम bjp को 200 के अंदर समेट देंगे, आपको क्या लगता है क्या होगा?
देखिए, bjp का तो पहले बास जो था देश का प्रधानमंत्री, वो हाउस में कह दिया कि 400 पार, तो 400 के पार 400 का उन्होंने जिक्र नहीं किया, 400 प्लस नहीं कहा, पार कहा। अब पार मने बाहर होता है, आउट होता है। न, आप पिक्चर भी देखे होंगे नदिया का पार, तो पार बाहर का चैप्टर है। अब उन्होंने मान लिया कि 143 सीट बाहर की है, वो 143। अब अब विपक्ष के हमारे तमाम नेता अगर अपनी राय जताते हैं कि हम 200 तक इनको समेटेंगे, तो 200 तो ये नहीं जा पा रहे हैं। ये समथिंग एक से एक दशमलव चार से लेकर के और छह तक सिमट रहे हैं। अगर बहुत प्लस करेगी तो, और नहीं तो ये आकर नब्बे में सिमट कर रह जाएगी। इसलिए कि जो लड़ाई का जो शतरंज देखा जा रहा है, जो उसे परखा जा रहा है, जो उसे समझा जा रहा है, सारा शतरंज जो है इंडिया गठबंधन के तरफ इशारा कर रहा है। जो स्थितियां हैं, जो परिवेश है, जो विकास ये बताते हैं, विकास ये नहीं, ये पाँच किलो गेहूं को बताते हैं, विकास इनका एक शौचालय का है उसका विकास बताते हैं। अब आप समझ सकते हैं कि इन लोगों का यही सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, तो मुझे बड़ा हैरत होती है कि सबकी तो आपने बातें नहीं की, आपने बात तो एक एक तबका की की, एक सोच की की, आपने समाज की तो कभी बातें नहीं की, न समाज के बारे में समझने का प्रयास किया, न सबको साथ लेने का बात किया, न समाज का सृजन की बात की, न समाज का डेवलपमेंट की बात की। आपने तो केवल देश के सोच को, कल्पना को, उसके सपने को बांट करके एक दूसरे तबके से आमने सामने खड़ा करा करके आपने तो केवल सत्ता पर कब्जा करना, सत्ता के साथ ब्लैकमेल करना, संविधान के साथ खिलवाड़ करना, ये आपकी उपलब्धि है, यही आपका विकास है।
ठीक है, क्या लग रहा है चार चरणों में कौन भारी रहा और पांचवें चरण में क्या होने वाला है?
देखिए, चार चरणों में भाजपा भारी है और पांचवें चरणों में नहीं, सातवें चरण तक भी भारी रहेगी। ये जो विपक्ष का गठबंधन है तो इसको हम गठबंधन नहीं मानते, इसको ठगबंधन मानते, क्योंकि इन लोगों की नीति नियत साफ नहीं। भारतीय जनता पार्टी 2014 में माननीय मोदी जी को प्रोजेक्ट किया था और उनको प्रधानमंत्री बनाया था। अब ये नहीं पता राहुल जी प्रधानमंत्री बनेंगे या अखिलेश जी बनेंगे या ममता जी बनेंगी या मतलब अरविंद केजरीवाल जी बनेंगे। केवल पिछड़ों की और अनुसूचित जाति की लोगों की कमजोरी का फायदा उठाना चाहते हैं। कहीं तो ये कह रहे हैं ये congress और सपा वाले कि आरक्षण खत्म किया जाएगा, लोकतंत्र खत्म कर दिया जाएगा, संविधान खत्म कर दिया जाएगा। दस साल में क्या इन्होंने खत्म कर दिया? भारतीय जनता पार्टी ने दलित की बेटी को तीन तीन बार मुख्यमंत्री बनाया। बाबू जगजीवन राम को congress ने कभी प्रधानमंत्री नहीं बनाया। samajwadi party ने कभी मुसलमान को राष्ट्रीय अध्यक्ष नहीं बनाया। क्या क्या नेता विरोधी दल नहीं बना सकती है? या samajwadi party श्यामलाल पाल को प्रदेश अध्यक्ष बना, क्या मुसलमान को कोई पाल नहीं प्रदेश अध्यक्ष बना सकती थी? और हम आपको बता दें, जो 20 परसेंट मुसलमानों की दिशा और दशा तय करते हैं अरशद मदनी मौलाना साहब, उनको नहीं राज्यसभा भेजा, जया बच्चन जी को राज्यसभा भेजा। जया बच्चन जी के मुलायम सिंह जया बच्चन से और लोहिया जी के सपनों से क्या मतलब? तो आज ये samajwadi party और congress पार्टी की नीति है। अगर भारतीय जनता पार्टी ने कहा है सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, तो सबको लेके चल रही है। और भारतीय जनता पार्टी में जिसकी जितनी भागीदारी उसको उतनी हिस्सेदारी दी है। samajwadi party के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय अखिलेश यादव जी केवल अपने परिवार को लड़ाया है और अखिलेश जी ने और राहुल जी ने केवल छह मुसलमानों को अस्सी सीटों में लड़ाया है। यही नियत नियत से आप मूल्यांकन कर लीजिए। केवल मुसलमानों को ठगना चाहते हैं भारतीय भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन में और जनता दल की सरकार में बीपी सिंह को प्रधानमंत्री बनाया गया था। जेपी अब्दुल कलाम जैसे को राष्ट्रपति भारतीय जनता पार्टी ने बनाया। सऊदीया की रास्ता अटल जी ने खुलवाई। Congress ने क्या किया है? Congress ने केवल मुसलमानों को छलने का काम किया है। आने वाले वक्त में ये गठबंधन ये ठगबंधन होगा। फिर जो है चौंसठ भाजपा फिर लेके जाएगी। इनका घोषणा पत्र लालू जी का अलग देख लीजिए, अखिलेश जी का अलग लीजिए, राहुल जी का अलग दीजिए, तो इसी नियत से आप मूल्यांकन कर सकते हैं।
bjp 400 पार का नारा दे रही है, विपक्ष के अपने दावे हैं, आपको क्या लग रहा है क्या होने वाला है?
bjp 400 पार का नारा दे रही है, तो आप भी सबके बीच में हैं, मैं भी सबके बीच में हूँ। वो 400 पार नारा में लोकसभा सदस्यों की बात कर रहे हैं, 400 पार या 400 पार लहसुन बिकने की बात कर रहे हैं। उन्होंने कभी 400 पार सदस्यों की बात नहीं की है कि 400 पार हम लोकसभा सदस्य जीतेंगे। सबसे पहले तो उनकी भ्रामक स्थिति यही है, 400 पार है क्या? आप ही बता दें 400 पार क्या है?
नहीं, मुझे कैसे पता, ये तो आप bjp से पूछिए।
नहीं, आप bjp वालों तो पूछो 400 पार आप सदस्य
बोल रहे हैं, बोल रहे हैं कि 400 से ज्यादा सीटें जीतेंगे।
नहीं, क्या जीतेंगे? सदस्य, लोकसभा सदस्य जीतेंगे, ये नाम तो नहीं लेते हैं लोकसभा सदस्य, वो 400 पार की बात करते हैं।
सीट, सीट, लोकसभा सीट, लोकसभा सीट की बात। तो आपके हिसाब से मतलब 400 पार क्या है?
हाँ, हम यही नहीं समझ पा रहे हैं। हम तो समझते हैं कि जो 400 पार लहसुन बिका था वही कह रहे हैं कि 400 पार।
आपको क्या लगता है मुद्दे क्या प्रभावी हैं इस चुनाव में?
सन उन्नीस सौ बावन से लेके और 2019 तक हिंदुस्तान की राजनीति भावनाओं के आधार पर हुई है। 2024 का चुनाव लोकसभा का पहली बार ऐसा हुआ है जो नीतियों और कार्यक्रमों के आधार पर हो रहा है। देश का नौजवान भावनाओं के आधार पर नहीं खड़ा हुआ, देश की जनता भावनाओं के आधार पर नहीं है। वो कहे तो कह रही है, भावनाएं कब तक भड़काते रहोगे? चिकित्सा, शिक्षा, सुरक्षा, रोटी, कपड़ा, मकान, विकास की भी बात करोगे। माननीय प्रधानमंत्री जी जब से चुनावी मंचों पर गए हैं, आज तक इन्होंने बुनियादी सवाल को नहीं कहा है, बस यही कहा है।
लखनऊ में इस वक्त मैं मौजूद हूं और देखा जाए तो चार चरणों के बाद जो पांचवा चरण है, चूंकि पांचवें चरण में लखनऊ में भी चुनाव होना है, जहां से मौजूदा सांसद rajnath singh हैं। लेकिन इस बार देखा जा रहा है कि जो मुकाबला है अधिकतर सीटों पर काफ़ी दिलचस्प नजर आ रहा है। मुद्दे अलग अलग हैं। एक तरफ भाजपा विकास के साथ राष्ट्रवाद का नारा दे रही है, तो वहीं अगर हम विपक्षी दलों की बात करें तो पूरा विपक्ष महंगाई, बेरोजगारी के नारे के साथ आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है। लेकिन चार जून चार जून को तस्वीर पूरी तरीके से साफ हो जाएगी। वीडियो जर्नलिस्ट सूफी खान के साथ अविनाश सिंह, News State, Lucknow.